यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कर लें। मुझे सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे आप फॉलो कर लें और आप कहीं भी मुझसे सवाल जवाब पूछ सकते हैं जहां भी आपका मन करे। चैनल आपको मेरे और भी मिल जाएंगे, प्लीज़ इन्हें भी सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें। मेरे चैनल पे आप प्लेलिस्ट की मदद से काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट्स वीडियो को आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को फाइंड करने के बाद पूरा देखें, स्टार्ट टू एंड, बिना किसी स्किप और फास्ट फॉरवर्ड किए हुए। वीडियो पे दिए जाने वाले डिस्क्रिप्शन और आई बटन को चेक करना ना भूलें। उसके बाद ही आप अपनी सवाल मुझसे पूछें, क्योंकि बहुत सारे यूज़र्स बिना वीडियो देखे डायरेक्ट सवाल पूछने आ जाते हैं। ठीक है, तो आपसे रिक्वेस्ट है। आज का हमारा वीडियो है Amazon और flipkart पे चल रहे सेल के बारे में। सबसे पहले हम मोबाइल डील्स की बात करेंगे, तो हम कुछ ब्रांड की तरफ से बात करेंगे, जैसे कि इतने सारे ब्रांड्स हैं तो ब्रांड के अकॉर्डिंग हम आपको डील्स बताएंगे। और ये रहे सारे ब्रांड्स। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपने टॉप फेमस ब्रांड जो कि है आईफोन। तो आईफोन के अंदर आपको 14 सीरीज़, 13 सीरीज़ और 12 सीरीज़ ही रिकमेंडेड है मेरे तरफ से, क्योंकि आईफोन का 12 तक से ही 5G start हुआ है। उससे पुराना सीरीज़ आप बिल्कुल लेने की कोशिश ना करें। केवल आपने एप्पल फ़ोन लिया है करके अपने ग्रुप्स पे दिखाने के लिए आपको अगर आईफोन की रियल परफॉर्मेंस चाहिए तो एटलीस्ट 12 सीरीज़ से ऊपर का ही फ़ोन ले, 12, 13 एंड 14। और अगर आपके पास बजट का कोई इशू नहीं है तो थोड़ा सा वेट करें, डायरेक्ट आईफोन 15 सीरीज़ आने वाला है और इस बार आपको कैमरा इम्प्रूवमेंट मिलेगा, नया एप्पल का बायोनिक चिप मिलेगा, नया ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा और सबसे बड़ी बात टाइप सी चार्जिंग इस बार आपको मिलने ही वाला है, ये कंफर्म हो चुका है। तो इस चीज़ का बेनिफिट आपको मिलेगा। तो उस चीज़ के साथ हम आगे बढ़ते हैं। एप्पल से बाहर निकल के अब हम चलेंगे सैमसंग पे। ठीक है, तो सैमसंग पे अगर हम चलते हैं, Amazon पे भी सैमसंग डील मैं बता दूंगा, इवन मैं आपको flipkart पे भी सैमसंग डील बता दूंगा। तो सैमसंग में सबसे पहला जो इनका प्रीमियम सीरीज़ होता है एस ट्वेंटी थ्री सीरीज़ जो है, इस पर तीन मॉडल आए हैं, एस ट्वेंटी थ्री, फिर प्लस, फिर प्रो, मतलब अल्ट्रा वाला, है ना। तो ये तीनों सीरीज़ आपके लिए रिकमेंडेड है, जो भी आपके बजट पे आ जाता है। इससे डाउनग्रेड साइड पे चले तो एप्पल का, सैमसंग का आता है एस का एफ ई वाला सीरीज़ जो आता है, लेकिन यहाँ पर जो आपको एस ट्वेंटी एफ ई दिख रहा है बिल्कुल नहीं लेना है, दो से ढाई साल पुराना हो चुका है। वहीं अगर मैं आपको flipkart में दिखाऊं सैमसंग का, तो सबसे पहले पे ही आ रहा है S twenty one F E.
इसको भी नहीं लेना है। अच्छा रहता है एफ ई सीरीज़, बट ये पुराने मॉडल है। जो नया एस ट्वेंटी थ्री एफ ई है वो इस साल लॉन्च होगा अभी नवरात्रि के समय, उसे भले लीजिएगा आप। तो अभी आपके लिए क्या है चॉइस पे, सबसे टॉप सीरीज़ एस सीरीज़ पे जो आता है एस ट्वेंटी थ्री के अंदर तीन मॉडल हैं, तीनों में से कुछ भी ले सकते हैं। उसके बाद आप अगर फोल्ड लेना चाहते हैं, फ्लिप लेना चाहते हैं, उसे भी ले सकते हैं, लेकिन ट्वेंटी थ्री वाला ही मॉडल लीजिएगा, पिछले साल वाला मॉडल लेने की ज़रूरत नहीं है। अब उससे थोड़ा सा डाउन चलते हैं तो सैमसंग का एक और सीरीज़ आता है ए सीरीज़, जो कि ऑलमोस्ट प्रीमियम लेवल का होता है। तो ए सीरीज़ पे आपको दो ही मॉडल रिकमेंडेड है, सैमसंग का ए थर्टी फोर जो कि ट्वेंटी एट थाउजेंड में पड़ रहा है सारे डिस्काउंट्स लगाने के बाद, और दूसरी मॉडल यहाँ पर आपको मैं दिखा रहा हूँ सैमसंग का ए फिफ्टी फोर, ये थर्टी सिक्स थाउजेंड पे आ रहा है सारे डिस्काउंट्स के बाद। तो ए सीरीज़ पे आपको ये दो मॉडल रिकमेंडेड है। इसके बाद सैमसंग का आता है कौन सा, एम सीरीज़ और एफ सीरीज़। तो अब पहले हम बात करेंगे एफ सीरीज़ की। तो एफ सीरीज़ में भी सिमिलर आप नंबर याद रखिएगा, जैसे ए फिफ्टी फोर है ए पे और ए थर्टी फोर है, इसी तरीके से यही जो नंबर है ये इस साल का नंबर है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का। तो आपको एफ में भी, एफ सीरीज़ पे भी जाएंगे तो Samsung F eight, F thirty four वाला ही देखना है और एफ पे एफ फिफ्टी फोर ही देखना है, ठीक है। उसी तरीके से एम में भी। बाकी इसके अलावा जितने मॉडल्स हैं, जैसे ये ए ट्वेंटी थ्री हैं, ये लास्ट ईयर के फ़ोन्स हैं, इग्नोर कर देना। अब मैं आपको बता दूं, अगर आपको ब्रांड दिखाना है, प्रीमियमनेस लुक्स दिखाने हैं, तो आपको सैमसंग का एस सीरीज़ ही रिकमेंडेड है। ज़्यादा से ज़्यादा आप ए सीरीज़ पे जा सकते हैं। जो सैमसंग का ए सीरीज़ के अलावा जो दूसरे सीरीज़ बचते हैं, एफ वाला सीरीज़ जो आता है, है ना, एफ नाम से और एम नाम से, ये बजट पे आपको डिवाइस देता है, इसलिए इसमें ऐड बहुत ज़्यादा आता है। मोस्टली एक्सिनॉस प्रोसेसर होता है, हीटिंग इशू होता है, लेकिन इसलिए रिकमेंडेड है क्योंकि जो सैमसंग फैंस होते हैं उनको सैमसंग के अलावा दूसरा फ़ोन पसंद ही नहीं आता है और सैमसंग का वन you आई उन्हें पसंद है, तो आप उस पर्पज़ से मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। अदरवाइज़ सैमसंग के एम सीरीज़ और एफ सीरीज़ तो इग्नोर करने लायक है, बेटर है आप किसी चाइनीज़ प्रोडक्ट को ले लें, ठीक है। अब हम सैमसंग से बाहर चलते हैं गूगल पिक्सल पे। तो गूगल पिक्सल की बात करें तो गूगल पिक्सल में आपको तीन फ़ोन हैं, Pixel seven A, Pixel seven Pro and seven. तो सबसे बेस्ट फ़ोन है पिक्सल का सेवन। इसमें टेंसर टू चिप दिया गया है जो कि टेंसर वन के कंपेयर में थोड़ा कम हीट होता है, हीट होता है लेकिन कम हीट होता है। RAM, processor, display, software, camera outstanding phone है। बजट भी काफ़ी अच्छा रखा गया है। तो ये फ़ोन आपके लिए रिकमेंडेड है, इस फ़ोन को ज़रूर से देख सकते हैं आप। और इसके साथ जो प्रो वाली मॉडल है, देखिए फोर्टी एट थाउजेंड का है और डिस्काउंट करके आपको फोर्टी थ्री पड़ रहा है, तो आप इसे ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। अब बात करते हैं प्रो वाली की। तो प्रो पे मैं इसलिए रिकमेंडेड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसकी प्राइस मुझे काफ़ी ज़्यादा लगी है।
एज़ कंपेयर नॉन प्रो के। देखिए 68,000 पे है। अब आप देखिए वहाँ 47,000, यहाँ 67,000, 20,000 का प्राइस गैप है और डिफरेंस पे आपको मिलेगा एक एडिशनल कैमरा यानी कि टेलीफोटो कैमरा सेटअप मिल रहा है आपको। दूसरी बात, हाई रिफ्रेश रेट मिलेगी और थोड़ी ज़्यादा बेहतर बैटरी बैकअप मिलेगा। इसके अलावा प्रोसेसर सेम है, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपको सेम रहने वाला है। तो 20,000 आप बचा लीजिए। अगर आपको टेलीफोटो कैमरा से उतना इफेक्ट नहीं पड़ता है तो बेहतर है कि पिक्सल 7 ले, प्रो पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं पिक्सल 7a। ये भी फ़ोन टॉप नॉच फ़ोन है, गूगल की तरफ से बजट पे है, काफ़ी अच्छा डिवाइस है, लेकिन इसलिए मैं इसको रिकमेंडेड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि देखिए ये 44,000 का है और नॉर्मल पिक्सल 7 जो है वो 47 में है। तो बेहतर है कि ए के जगह ये वाला पिक्सल 7 वाला मॉडल लें। तो गूगल की तरफ से केवल पिक्सल 7 रिकमेंडेड है, तो इसे ही ध्यान में रखें। अब हम आते हैं पिक्सल से बाहर निकल के दूसरे ब्रांड की तरफ, और दूसरा ब्रांड हमारा है। अब हम आ जाते हैं वन प्लस पे। वन प्लस के फ़ोन मैं रिकमेंडेड नहीं करता हूँ, बट बहुत सारे वन प्लस के भी फैंस हैं जिन्हें वन प्लस के डिवाइस चाहिए होते हैं, इसलिए मैं इसे वीडियो पे इंक्लूड कर रहा हूँ। अदरवाइज़ वन प्लस पे वो पुराने वन प्लस वाली बात नहीं रह गई है। जब से वन प्लस को ओप्पो ने टेक ओवर कर लिया है और वन प्लस के ओनर ने नथिंग फ़ोन क्रिएट करना चालू कर दिया है, वो परफॉर्मेंस, वो क्वालिटी और वो फील जो था वन प्लस का ऑक्सीजन ओएस वाला, वो ख़त्म हो चुका है। बट फिर भी मैं आपके लिए रिकमेंडेड कर देता हूँ। तो वन प्लस का आपको अगर बजट पे 5G लेना है तो सबसे पहले आपके लिए एक ही फ़ोन है, वन प्लस का Nord C E three lite five G. देखिए नाम बस नया किया गया है और देखिए यहाँ पर जस्ट बगल में आपको C E two five G भी है और 3 वाला भी है, दोनों में सेम प्रोसेसर रखा गया है। पहली बात कि अरे भाई आप नया मॉडल रिलीज़ कर रहे हो, पिछले साल और इस साल के डिफरेंस में आप सेम प्रोसेसर यूज़ कर दोगे तो वो नया किस तरीके से नया हुआ। इन्होंने क्या किया है, थोड़ा सा कैमरा और चार्जिंग के वॉट को बढ़ा दिया है और बोल दिया कि नया मॉडल है भाई ले जाओ। ऐसा नहीं होता है वन प्लस, ठीक है। तो आपके लिए वन प्लस का Nord C E three lite five G सबसे सस्ते बजट में फाइव जी आप ये ले सकते हैं, ठीक। अब दूसरी बात करें तो नॉर्ड का जो 3 वाला मॉडल है ये रिकमेंडेड है, लेकिन इसलिए मैं उतने हार्डली रिकमेंडेड नहीं करूँगा। ध्यान रखिएगा, आप वन प्लस का कोई भी डिवाइस ले, एडिशनल वारंटी ज़रूर ले, एक्सपेंड कर ले वारंटी को, क्योंकि काफ़ी प्रॉब्लम है वन प्लस के हार्डवेयर पे। अपडेट करने के बाद इनका डिस्प्ले चला जाता है या डिस्प्ले ग्रीन हो जाता है, बहुत सारे मेजर फॉल्ट्स इसमें देखने को मिल रहे हैं। और आपको अगर स्क्रीन फॉल्ट आ गया तो आपको बहुत ही ज़्यादा पॉकेट पे लॉस होगा, इसलिए एडिशनल इंश्योरेंस या एक्सटेंडेड वारंटी ज़रूर से ले ले अगर आप वन प्लस ले रहे हैं तो। तो वन प्लस नॉर्ड 3 एक तो डायमेंसिटी के साथ आ रहा है, मुझे डायमेंसिटी परफॉर्मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, but customization point of view से अच्छा नहीं लगता है। और एक्सिनॉस तो बिल्कुल भी मुझे पसंद नहीं है, because major उसका एक्सक्यूज़ है हीटिंग हीटिंग हीटिंग। हीटिंग के अलावा एक तो उसकी परफॉर्मेंस भी डाउन होती है और उसमें कस्टमाइजेशन बिल्कुल रिस्ट्रिक्टेड रहते हैं। इसलिए मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस हमेशा से क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर पे ही रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए वन प्लस का नॉर्ड थ्री भी रिकमेंडेड है। अगर आप वन प्लस के फ़ैन हैं, नॉर्ड सी ई थ्री भी आप देख सकते हैं। इवन अब बात करें तो टेन आर जो है ना, उसकी लुक्स बहुत ही क्रीपी लेवल का गंदा लुक दिया है, बिल्कुल मुझे पसंद नहीं आया। ऐसा लग रहा है कोई दस पंद्रह हज़ार के फ़ोन का लुक दिया गया है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ टेन आर को बिल्कुल इग्नोर कर दीजिएगा। बेहतर है आप वन प्लस का इलेवन आर ले लें, क्योंकि Snapdragon eight plus one gen processor के साथ आता है, थर्टी नाइन थाउजेंड पे आपको मिल रहा है, तो एक कम प्राइस पे एक अच्छा डिसेंट प्रोसेसर मिल रहा है स्नैपड्रैगन का, इसलिए आपके लिए वो भी रिकमेंडेड है। और इस साल का जो सीरीज़ है वो इलेवन सीरीज़ ही है, तो जितने टेन टेन वाले आपको दिख रहे हैं ना, ten T, ten pro, ten R, ये पिछले साल वाले मॉडल है, इग्नोर मार दीजिए इसे, और सी ई टू को भी इग्नोर कर दीजिएगा। वन प्लस इलेवन फाइव जी की बात करें तो एट जेन टू के साथ फिफ्टी फाइव थाउजेंड पे आता है, बट मैं इससे अच्छा फ़ोन आपको सजेस्ट करूंगा जो कि फिफ्टी थाउजेंड में मिल जाएगा और same latest Snapdragon eight gen two processor के साथ। तो वीडियो पे कंटिन्यू रहें और आगे देखते रहें, काफ़ी अच्छा फ़ोन मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अब हम आते हैं वीवो के सब्सिडरी ब्रांड आईको पे। आईको ब्रांड जाना जाता है कम बजट पे अच्छे परफॉर्मेंस देने के लिए। सॉफ्टवेयर दोनों में सेम रहता है वीवो और आईकू पे, और सर्विस सेंटर भी वीवो के ही सर्विस सेंटर पे आईकू के प्रोडक्ट्स की सर्विस प्रोवाइड किए जाते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ, आईकू का Neo seven pro eight plus gen one के साथ आ रहा है बत्तीस हज़ार पाँच सौ, जैसे कि मैंने अभी वन प्लस का बताया। इलेवन आर के से बेहतर आपको वन प्लस का जो इलेवन आर है उसके जगह आप आईकू का नियो सेवन प्रो ले लें, इसमें भी सेम प्रोसेसर है और परफॉर्मेंस ज़्यादा है और इसमें कोई भी ऐसा स्क्रीन का इशू नहीं आएगा जैसा कि वन प्लस पे आ रहा है। ठीक है, आईकू का जेड सेवन एस भी ये बजट पे काफ़ी अच्छा फ़ोन है। ये भी ओप्पो का जो फ़ोन है, ओप्पो का सब्सिडरी बन गया है वन प्लस, तो वन प्लस का जो एक फ़ोन मैंने बताया आपको सी ई थ्री लाइट वाला, उसके जगह आप आईकू का जेड सेवन एस भी ले सकते हैं जो कि केवल सेवनटीन थाउजेंड में है और वो आपको नाइनटीन थाउजेंड पड़ रहा था सारे डिस्काउंट्स लगाने के बाद। ठीक है, तो उसमें आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव मिलता है, उससे बेहतर ये फ़ोन है।
और इसके बाद अब बात करते हैं आईकू का नियो सेवन, ये छब्बीस पाँच सौ में आता है और ये कम्पीट कर रहा है किसके साथ, वन प्लस के नॉर्ड थ्री के साथ, ठीक है। नॉर्ड थ्री आपको कितने में मिल रहा था, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड में मिल रहा था। उससे बेहतर परफॉर्मेंस ये निकाल के दे रहा है और ये भी डायमेंसिटी में है और नॉर्ड थ्री भी डायमेंसिटी प्रोसेसर के साथ ही आ रहा था, तो उससे कड़ा टक्कर ये फ़ोन दे रहा है। अब बात करते हैं जेड सिक्स लाइट, इसे इग्नोर कर देना है, अच्छा फ़ोन है, आराम से ले तो सकते हैं, लेकिन इग्नोर इसलिए मैं करवा रहा हूँ क्योंकि ये पिछले साल का फ़ोन है। अगर आपका बजट बहुत टाइट है और आपको पंद्रह हज़ार के पास का भी आपके पास बजट नहीं है तो इस फ़ोन को देख लीजिएगा। ये सिक्स जी बी रैम के साथ आपको तेरह हज़ार दो सौ पचास में स्नैपड्रैगन फोर जेन वन मिलेगा। कैमरा उतना मज़ेदार नहीं है, पहले बता रहा हूँ, ठीक है। अब बिगेस्ट ऑफर जो यहाँ पर दिया गया है ये डायरेक्ट कम्पीट करता है वन प्लस के, है ना, इलेवन वाला जो फ़ोन मैंने दिखाया है फिफ्टी फाइव थाउजेंड में एट प्लस जेन टू, उसके ऑल्टरनेटिव पे आपको इसे लेना है आईकू इलेवन। ये स्नैपड्रैगन एट प्लस जेन टू के साथ आता है, प्लस टू के डिस्प्ले है, ई सिक्स वाला एम्ब्लॉयड डिस्प्ले दिया गया है और तीन हज़ार का टी डब्ल्यू एस भी आपको इसमें फ्री मिल रहा है। और देखिए पचास हज़ार में आपको मिल रहा है, पाँच हज़ार का क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट भी है। और प्लस पॉइंट ये है कि इसमें आपको क्रेडिट कार्ड नहीं डेबिट कार्ड में भी डिस्काउंट दिया गया है, तो इस चीज़ का भी बेनिफिट ले सकते हैं। और एस बी आई इंडिया का मोस्टली कॉमन बैंक है, तो ऑलमोस्ट ऐसे कोई कस्टमर नहीं होंगे जिनके फैमिली में, एटलीस्ट पर्सनल नहीं बोलूँगा, फैमिली में किसी एक बंदे के पास एस बी आई का क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड ना हो, ठीक है। और आईकू का नाइन सीरीज़ जो है ये पिछले साल का सीरीज़ था, ये डायरेक्ट कम्पीट करता था वन प्लस के टेन सीरीज़ के साथ। तो वन प्लस टेन जो भी सीरीज़ जैसे मैंने दिखाया ten R, ten T, ten T pro, उन सबको इग्नोर मार के आप आईकू का नाइन सीरीज़ ले सकते हैं पिछले साल का। वैसे इसे भी लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कुछ पैसे बचा के पाँच हज़ार आठ हज़ार बचाने के चक्कर में आप लास्ट ईयर का फ़ोन क्यों लें, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो। इवन आईफोन की बात अलग है, उसे तो आप दो साल पुराना भी ले सकते हैं, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं अपने अगले वीडियो। अब आपके लिए अगला ब्रांड है वीवो। वीवो का जो टी सीरीज़ है ये रिकमेंडेड है बिकॉज आपको कम बजट में अगर फाइव जी चाहिए तो वीवो का जो टी सीरीज़ होता है ये अच्छा है। कहने का मतलब जैसे कि आपको बीस हज़ार के नीचे में कोई अच्छी परफॉर्मेंस प्लस अच्छा फाइव जी अगर चाहिए या पंद्रह हज़ार से भी कम के बजट पे, तो आपके पास यही सब ब्रांड होते थे जैसे कि Redmi, Realme, Narzo, तो उसी पे आपको ये टी सीरीज़ भी मिल जाता है वीवो का, जो उसी प्राइस रेंज पे खेलता है।
और वीवो का सबसे बेस्ट फ़ोन होता है उसका एक्स सीरीज़। तो इस साल का एक्स सीरीज़ है एक्स नाइन्टी सीरीज़, जिसमें आपको तीन फ़ोन्स मिलते हैं, ninety, ninety pro and pro plus. तो तीनों ही रिकमेंडेड है। और ये सैमसंग का जो एस ट्वेंटी थ्री है इवन या फिर आईफोन का जो फोर्टीन सीरीज़ है, इन सब के साथ ईजिली कम्पीट कर लेता है और काफ़ी सिनेरियोस पे आगे भी निकलता है, चाहे वो स्टैटिक फ़ोटोज़ की बात हो या नाइट फोटोग्राफी हो, ठीक है। अब डिपेंड करता है आपके पास अगर बजट है तो बिल्कुल देख सकते हैं। आपको वीवो पे ट्रस्ट वाली बात तो आएगी ही नहीं, क्योंकि वीवो की डिवाइस अच्छे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के साथ और अच्छे ट्रस्ट फैक्टर के साथ, और इसकी सर्विसेज भी काफ़ी स्मूथ है। और वीवो की सर्विसेज मैंने पर्सनली विजिट भी किया है, काफ़ी स्मूथ सर्विसेज है और प्राइस में बिल्कुल कोई भी कॉम्पिटिटिव मार्केट जो प्राइस है और प्रोडक्ट एकदम टॉप नॉच जेन्युइन प्रोडक्ट ही वीवो रिप्लेस करके देता है। बात करते हैं वीवो का V twenty seven and twenty seven pro. तो बजट सेगमेंट पे अगर आपको अच्छी looks plus camera plus display वाला कॉम्बिनेशन चाहिए तो वीवो का V twenty seven, twenty seven pro, ये दोनों रिकमेंडेड है। जो भी आपके बजट पे आता है इसे ले सकते हैं। मतलब बोला जाए कि अगर फ्लैगशिप लेवल पे जाना है तो वीवो का एक्स सीरीज़ जाए, मिड बजट में जाना है तो वीवो का वी सीरीज़ पे आप जा सकते हैं, और बजट पे जाना है तो वीवो का टी सीरीज़। तो ये तीनों सीरीज़ 2023 का आया हुआ है, जो आपके बजट्स पे आता है, आप उसके साथ इसे जा सकते हैं। वीवो का इग्नोर करने वाला सीरीज़ है, जितने भी वाई नाम से जो आते हैं, दे-, देखिए वीवो का वाई नाम से यहाँ पर जितने चार फ़ोन दिख रहे हैं, वीवो का वाई सीरीज़ तो कभी भी नहीं लेना, चाहे आप ऑनलाइन लें चाहे ऑफलाइन लें। वाई सीरीज़ सबसे बेकार सीरीज़ होता है। जैसे कि मैंने सैमसंग का एम सीरीज़ और एफ सीरीज़ को मना किया है, उसी तरीके से हर एक ब्रांड में कुछ अच्छे सीरीज़ होते हैं और कुछ बेकार सीरीज़ भी होते हैं। तो ध्यान रखिएगा वीवो का वाई सीरीज़ ना लें, ठीक है। अब हम आते हैं नथिंग फ़ोन। नथिंग फ़ोन 2 आप ले सकते हैं, इवन नथिंग फ़ोन 1 भी ले सकते हैं, क्योंकि नथिंग फ़ोन 1 जो था स्नैपड्रैगन 778 के साथ आया था और नथिंग फ़ोन 2 जो आया है स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 के साथ आया है। तो दोनों ही आप ले सकते हैं। थोड़ी यूनिक डिज़ाइन है, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस क्लीन रखा गया है और वन प्लस का ही ब्रांड है ये, मतलब वन प्लस तो बिक गया, अब वन प्लस के फाउंडर्स ने इसे लॉन्च किया है। नथिंग ओ एस बोला जाए, नथिंग फ़ोन बोला जाए, ये काफ़ी कुछ ऑक्सीजन ओ एस जैसे स्टॉक एंड्रॉयड वाला आपको फील देगा। और एक साल में एक ही फ़ोन आ रहा है तो कंपनी अच्छे से फोकस्ड रहता है इसके ओ टी ए अपडेट्स पे, ठीक है। तो ये भी फ़ोन रिकमेंडेड है।
अब हम आ चुके हैं अपने ओप्पो फ़ोन की लिस्ट पे। तो ध्यान रखिएगा, ओप्पो फ़ोन में से मेरे अकॉर्डिंग कोई भी फ़ोन लेने लायक नहीं है। केवल कुछ ओप्पो के फैंस ऐसे होंगे जो वीडियो देख रहे होंगे, इसलिए मैं ओप्पो के कुछ फ़ोन्स रिकमेंडेड कर देता हूँ। जैसे कि अगर आप फ्लैगशिप पे जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली ओप्पो का जो रेनो सीरीज़ है उसके अलावा तो कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। और अपर मिड रेंज पे आपको ओप्पो का एफ सीरीज़ मिलेगा। इसके अलावा कोई भी फ़ोन लेने लायक नहीं है। अगर आप ओप्पो के डाई हार्ट फ़ैन हैं, आपके पास बजट है या जो भी है, आप केवल और केवल ओप्पो पे फोकस्ड हैं तो आप ओप्पो का एफ ट्वेंटी थ्री चेकआउट कर सकते हैं। ये एक डिसेंट फ़ोन है बजट के अकॉर्डिंग। बट अगेन मैं वही पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँगा कि ओप्पो में कोई वाव फैक्टर वाली बात नहीं है। बेटर ये है कि आप वीवो ले लें। ओप्पो ने अपना नाम तो ख़राब किया ही किया है, साथ में वन प्लस को टेक ओवर करके वन प्लस का भी नाम ख़राब कर दिया है। और ओप्पो का जो सब्सिडरी है इवन वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, जिसका नाम है रियलमी। और रियलमी का अगेन एक सब्सिडरी है नार्जो। वो दोनों ब्रांड अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं, लेकिन इनके जो पेरेंट कंपनी होते जा रहे हैं, पेरेंट तो कोई और ही है, बीबी के इलेक्ट्रॉनिक है, बट ओप्पो और वन प्लस जो है, जो सीनियर ब्रांड हो गए हैं, उनकी performance day by day down होते जा रही है। इवन वीवो प्लस आईकू ये सब भी अच्छे चल रहे हैं, ओप्पो और वन प्लस ख़त्म होते जा रहे हैं। इनकी जो सब्सिडरी है रियलमी, नार्जो, इनकी परफॉर्मेंस बेटर हो गई है, ठीक है। अब हम आते हैं मोटोरोला। मोटोरोला फ़ोन इसलिए रिकमेंडेड किए जाते हैं क्योंकि एकदम क्लीन सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस मिलेगा। अगर आपको गूगल पिक्सल के बाद किसी फ़ोन पे अगर स्टॉक एंड्रॉयड वाली परफॉर्मेंस मिल रही है तो केवल मोटोरोला के फ़ोन्स पे मिलेगा। मोटोरोला एक बेहतर हार्डवेयर कम प्राइस पे का, ला के दे रहा है और ये काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी ला के दे रहा है। इसका O T A update late आता है, लेकिन जब आता है तो ऐसा नहीं है कि डिवाइस ख़राब हो गया या ये हो गया वो हो गया, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आराम से आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। लुक्स भी अब मोटोरोला ने इम्प्रूव कर दिया है, as compare last two year के कंपेयर पे इन्होंने कैमरा भी काफ़ी इम्प्रूव किया है। तो मोटोरोला रेजर 40 जो है ये स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन के साथ है, बेटर फ़ोन है, आराम से चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको मोटोरोला लेना है तो, अदरवाइज़ कोई ज़बरदस्ती वाली बात नहीं है, डिपेंडिंग ऑन your choice. तो मोटोरोला रेजर 40 अल्ट्रा भी अवेलेबल है 83,000 के प्राइस ब्रैकेट के साथ। अब मोटोरोला के कोई दूसरे फ़ोन्स की वैरायटीज़ की बात करें तो बजट सेगमेंट पे आपको देखिए 8 अगस्त को एक नया फ़ोन रिलीज़ कर, कर रहा है मोटोरोला जी फोर्टीन, इसे भी आप चेक कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा फ़ोन रहने वाला है। बाकी फोर जी फ़ोन तो अब 2023 पे आपको लेना ही नहीं है, ठीक है। अगर पैसे की भी कमी है फिर भी नहीं लेना है, थोड़ा सा वेट करो, पैसा अरेंज करो, उसके बाद डायरेक्ट फाइव जी लो, लेकिन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि मोटोरोला का एज सीरीज़ भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग सीरीज़ है, उसे भी चेक कर सकते हैं।
है ना। और ये यहाँ पर इनके जो जी सीरीज़ है ये मीडियम सीरीज़ रहते हैं, मतलब मिड सीरीज़ पे आते हैं, तो इन्हें भी आप चेक कर सकते हैं। और बाकी एकदम फोर जी फ़ोन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। और मोटोरोला के सभी फ़ोन्स स्टॉक एंड्रॉयड वाले फील परफॉर्मेंस के साथ आएंगे, तो आप मोटोरोला के डिवाइस भी चेक कर लीजिए। अब हम आ गए हैं Xiaomi company के फ़ोन के रिव्यू पे। तो Xiaomi company पे जो इनका मी लाइनअप है, ठीक है, उसमें से एक या दो फ़ोन लेने लायक होते हैं, ये इनका टॉप लाइनअप होता है। उसके बाद उससे नीचे आता है Redmi का नोट सीरीज़, फिर Redmi का नंबर सीरीज़, और उसी तरीके से फिर इनका तीसरा जो सब्सिडरी आता है वो है पोको। पोको में सबसे बेस्ट सीरीज़ होता है एफ सीरीज़, फिर उसके नीचे आता है एक्स सीरीज़, फिर उसके नीचे आता है कौन सा, एम सीरीज़। और एम के नीचे जो सी सीरीज़ आता है वो तो कचरा सीरीज़ है, लेने लायक नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं तो Redmi का नोट सीरीज़ जो इस साल का आया है, नोट 12 वाला जो सीरीज़ है उसमें तीन मॉडल है, 12 है, 12 प्रो है, प्रो प्लस है। तो आपके लिए Redmi का नोट सीरीज़ तो रिकमेंडेड है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा ओवर प्राइस्ड हो चुका है। फ़ोन काफ़ी अच्छा है, performance, looks, display, everything is fine, but price is too high, too high, मतलब बहुत ही ज़्यादा हद पार हो गया है। अगर Redmi ये सोच रहा है कि मैं अपने नोट सीरीज़ जो इनका टॉप नॉच सक्सेसफुल सीरीज़ है सेलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसकी प्राइस मैं थर्टी थाउजेंड कर दूंगा, तो थर्टी थाउजेंड में मार्केट में इतने कॉम्पिटिटिव है और थर्टी थाउजेंड पे लोगों का जो ट्रस्ट फैक्टर वाली बात है ना, वो दूसरे ब्रांड की तरफ चले जाता है, ठीक है। तो आपके लिए फ़ोन तो अच्छा है, आप ले सकते हैं। Custom Rom मार्केट में Redmi से बेहतर किसी डिवाइस के लिए अवेलेबल नहीं है। अगर आप Custom Rom के फैंस हैं, अगर आपको एक्सपेरिमेंट्स करना पसंद है, जी कैम चलाना पसंद है, इवन कर्नल चेंज करना है, बूट लूप चेंज करना है, बहुत सारी चीज़ इस तरीके के एक्सपेरिमेंट्स करने हैं, तो ये किंग है, पूरे मार्केट का किंग है Redmi सीरीज़, Redmi का नोट सीरीज़। इतने बेस्ट Custom Rom इनके लिए मिलते हैं, ठीक है। इवन बीटा रोम्स भी आपको मिल जाते हैं, जैसे कि एंड्रॉयड 14 जो अभी आने वाला है उसके भी बीटा रोम्स बहुत सारे Redmi phones के लिए ऑलरेडी Custom Rom के थ्रू अवेलेबल हो चुके हैं, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से Redmi का जो के सीरीज़ है, ये मतलब लुक्स तो एक नंबर का गंदा मिलेगा आपको, केवल और केवल परफॉर्मेंस में कंपनी ने इतना फोकस कर दिया है कि लुक्स को तो बोला जाए तो दस हज़ार के फ़ोन का लुक बना दिया है, इस तरीके का लुक्स दे दिया है, ठीक है। एकदम चीप लेवल का प्लास्टिकी टाइप का बिल्ड क्वालिटी मिलेगा और आपको डिस्प्ले तो एलसीडी मिल रहा है। देखो यार, आज के डेट में हम 2023 पे है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले ये मिनिमम क्राइटेरिया हो चुका है आज के डेट में, ठीक है, बट कंपनी समझती नहीं है, तो चलिए छोड़िए। और अब Redmi, M I, Poco, Realme, Narzo, इनमें वो वाली बात नहीं है जो आज से चार साल पहले इनके फ़ोन्स में होती थी। चार साल पहले ये मार्केट किलर होते थे, इनके लॉन्चिंग फ़ोन्स के लिए लोग बेसब्री से इंतज़ार करते थे। इनके सेल स्टार्ट होते ही जो एक मिनट में सोल्ड आउट हो जाता था, वो वाली फील जो है ना अब इन सब ब्रांड्स के साथ ना ख़त्म होती जा रही है। ये सब ऑलमोस्ट ना ये प्राइस इंक्रीज़ करके ये सब ब्रांड अपने ही कस्टमर को लॉस कर दी है, ठीक है। तो के फिफ्टी आई आप देख कर सकते हैं। इसके बाद आप Xiaomi का ट्वेल्व प्रो है, ये एट जेन वन के साथ आता है। इसके बाद यहाँ पर Xiaomi का इलेवन आई, ये सब पुराने मॉडल से यार देखने की ज़रूरत नहीं है। मैं अब आपको Amazon के अंदर Xiaomi डील्स दिखा देता हूँ। ट्वेल्व सी वगैरह सब फालतू है, यहाँ से कुछ देखने लायक नहीं है। नोट सीरीज़ ही देखना, ट्वेल्व प्रो देख सकते हैं और के फिफ्टी आई देख सकते हैं यहाँ पर से। बाकी ये जो नया फ़ोन लॉन्च हुआ है ये एक नंबर फ़ोन है, रिकमेंडेड है, Redmi का ट्वेल्व फाइव जी। ये ग्यारह हज़ार में फोर जी बी के साथ आपको फाइव जी निकाल के देता है। स्नैपड्रैगन का फोर जेन टू प्रोसेसर है और सेम इसी का क्लोन वर्सन है या कॉपीकेट वर्सन बोला जाए तो पोको का एम सिक्स प्रो है, ठीक है। वो भी फ़ोन जो है मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, ये भी फ़ोन रिकमेंडेड है और वो भी ग्यारह हज़ार पे आपको फाइव जी निकाल के दे रहा है। ये वाला फ़ोन है, फाइव जी निकाल के देगा स्नैपड्रैगन फोर जेन टू के साथ, तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, इसे भी आप चेक कर सकते हैं। ये कमबैक करने की कोशिश करने के समय इनको याद आता है कि हमें कोई ढंग के फ़ोन कॉम्पिटिटिव प्राइस के साथ भी रिलीज़ करने चाहिए, अदरवाइज़ इनका जो Redmi का नोट ट्वेल्व सीरीज़ है वो मुझे पसंद आया, बट ये क्या एक क्या तरीका हुआ कि तुमने तीस हज़ार रुपये उस फ़ोन का प्राइस रख दिया है। एक ज़माना था जब Redmi Note 3 नौ हज़ार रुपये में मिलता था, है ना। ठीक है, महंगाई बढ़ा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तीस हज़ार कर दो। पोको का एफ सीरीज़ जो है वो हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड कैटेगरी का फ़ोन है, उसे भूले मत। पोको का एफ फाइव जो है स्नैपड्रैगन सेवन प्लस जेन टू के साथ आता है और दो साल की ब्रांड वारंटी के साथ आता है और इसमें ट्वेल्व बीट का सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है और आठ जी बी के साथ आता है, ये भी बहुत अच्छी बात है। तो ये वाला जो एफ सीरीज़ है बिल्कुल ले सकते हैं। इसका जो पुराना वाला मॉडल है एफ फोर प्रो, वो आता है स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी के साथ, तो वो भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है, उसे भी चेक कर लीजिएगा। सी सीरीज़ तो फ्री पे भी देगा ना पोको, फिर भी लेने की ज़रूरत नहीं है, ध्यान रखिएगा। सी सबसे गंदा सीरीज़ है इसका।
अब हम आ गए हैं रियलमी पे। तो रियलमी पे आपके लिए 11 सीरीज़ रिकमेंडेड है, 11 प्रो प्लस और 11 प्रो, ये दोनों मॉडल आप ले सकते हैं। इसमें भी रियलमी का भी सी सीरीज़, जैसे मैंने पोको के लिए मना किया, बिल्कुल नहीं लेना, एक नंबर का घटिया सीरीज़ है। और रियलमी भी सेम Redmi की राह पे चल रहा है, तीस तीस हज़ार में ये फ़ोन निकाल दे रहा है। अब पहले जैसी बात नहीं है, केवल ये सब ब्रांड्स एक ही काम कर रहे हैं, 200 मेगापिक्सल कैमरा। कोई मतलब अगर फ़ोन में आपको 10 चीज़ें देनी है, उसमें से कोई दो चीज़ बस बेहतर देंगी, बाकी आठ चीज़ कचरा कर देंगी और प्राइस को तीस हज़ार कर देंगे। ऐसे फ़ोन नहीं बिकता है। बेहतर ये है कि अगर आपको 10 में से सात बेहतर चीज़ दीजिए, दो या तीन चीज़ ख़राब दे दिए तो कस्टमर एक बार इग्नोर करके ले लेगा। बट ये कंपनी सुधरने वाले में से थोड़ी ना है। तो इसलिए मैं लास्ट में इस फ़ोन को रिकमेंडेड कर रहा हूँ रियलमी ब्रांड को, ठीक है। अब बात करें रियलमी का जो जी टी सीरीज़ है, ये अच्छा होता है, इसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। बट इस साल का कोई latest G T series market में अवेलेबल नहीं हुआ है। हो सकता है इस फेस्टिवल सीजन पे रियलमी इसे रिलीज़ करे। अब रियलमी की ही बात हो रही है तो रियलमी का सब्सिडरी ब्रांड मैं आपको Amazon में दिखा देता हूँ, जो कि है नार्जो। नार्जो भी रियलमी का ही सब्सिडरी ब्रांड है और नार्जो का जो 60 सीरीज़ है, ये रियलमी का 11 सीरीज़ का ही क्लोन वर्जन है। तो आप इसे चेक कर सकते हैं क्योंकि थोड़े कम बजट पे ये आपको मिल जाएगा, है ना। तो रियलमी का नार्जो 60 जो कि है रियलमी का ही 11 वाला फ़ोन, उसका क्लोन वर्जन। अब बात करते हैं रियलमी नार्जो 60 प्रो, ये है रियलमी का 11 प्रो प्लस का क्लोन वर्जन, ठीक है। तो इन दोनों फ़ोन को आप चेकआउट कर सकते हैं। रियलमी का जो एन सीरीज़ है वो फालतू है नार्जो पे, है ना, उसे बिल्कुल इग्नोर करना। आई वाला जो सीरीज़ आता है ना, ये देखो नार्जो 50 आई लिखा है, ये भी पूरा कचरा फ़ोन है, बिल्कुल इग्नोर कर देना, लेने की ज़रूरत नहीं है। तो रियलमी भी मैंने बता दिया है। अब आपसे रिक्वेस्ट है कि please D G for tech channel को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें, सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें। मेरे ऑल्टरनेटिव चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चैनल पे प्लेलिस्ट की मदद से आप अपने इंपॉर्टेंट वीडियोस देख लें। वीडियो पे दिए जाने वाले आई बटन को चेक करें, साथ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन भी चेक करें। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, have a nice day.